हेलो गाइस तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि एम आई स्टोर से किसी भी प्रोडक्ट को रिटर्न कैसे करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा एंड तक ध्यान से देखना है, मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में एम आई स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। एम आई स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद में नीचे आपको चार ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, जहां पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है अकाउंट का, तो आपको अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए एक रिटर्न का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको रिटर्न के ऑप्शन पर क्लिक करना है। रिटर्न के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आपको जिस प्रोडक्ट को रिटर्न करना है उस प्रोडक्ट पर क्लिक करना है। प्रोडक्ट पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए एक कस्टमर सपोर्ट का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको कस्टमर सपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर देखिए replacement, शिपिंग और जो भी प्रोडक्ट की सारी डिटेल यहाँ पर आ रही है, लेकिन यहाँ पर रिटर्न का ऑप्शन नहीं है। तो मैं चैट नाउ करके एक बार देखता हूँ कि यहाँ पर रिटर्न की सुविधा है या नहीं है। चैट नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो फिर भी यहाँ पर कोई रिटर्न की बारे में बातचीत करने के लिए नहीं लिखा हुआ है, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ I need help with my order. तो यहाँ पर देखिए फिर भी कोई रिटर्न का नहीं आ रहा, तो मैं लिख कर भेज देता हूँ मैनुअली यहाँ पर रिटर्न प्रोडक्ट। तो अभी देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ आता है। तो यहाँ पर देखिए एक ये पॉपअप आया है, यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है sorry to inform you that we do not have any return or exchange policy after the product gets delivered to the customer. However we do have 10 days replacement policy of our product. If in case you have received damaged product, please contact us within 24 hours, यानी 24 आवर्स के अंदर आपको कंपनी से कांटेक्ट करना पड़ेगा अगर आपको डैमेज प्रोडक्ट प्राप्त होता है तो। यदि आपको डैमेज प्रोडक्ट प्राप्त हुआ, आपने 24 आवर्स के अंदर नहीं इन्फॉर्म किया, कंपनी से नहीं कांटेक्ट किया, तो आपका प्रोडक्ट न ही रिटर्न होगा और न ही किसी प्रकार से एक्सचेंज होगा। तो दोस्तों मेरा 24 आवर्स से ज़्यादा हो गया, इसलिए यहाँ पर ये इस प्रकार से लिखा हुआ आ रहा है। और आप कोई भी एम आई से प्रोडक्ट बुक करो उससे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि आपकी कोई भी प्रोडक्ट में गड़बड़ हो गई तो आपकी खुद की जवाबदारी होगी, अन्यथा आपको 24 आवर्स के अंदर कंपनी से कांटेक्ट करना पड़ेगा। तो बी केयरफुली प्रोडक्ट बुक।